आज मैं आपका Mathematics में 1B बताने वाला हूँ लास्ट क्लास हमने Arthematic Progression का 1A खतम कर दिया था आज के क्लास में मैं आपको 1B के बारें बताऊंगा यार लास्ट क्लास में हमने इन्थ तर्म निकालना बताया था लास्ट क्लास में हमने आपको इन्थ तर्म का जितना इक प्रॉब्लम था मैंने वास्ट करवा दिया था आज के क्लास में मैं Summation of 8 तर्म के बारें बात करूँगा यार एक बात बतारे बच्चे पता लास्ट क्लास में जो हमने सीखा था तो ऐसे हमें बोलाया था कि 48 नंबर क्या होगा, 47 तर्म क्या होगा, 45 तर्म क्या होगा, 10 तर्म का वैल्यू निकाल दीजिए यह बोल रहा था लेकिन आज के क्लास में जो बताऊंगा उसमें वह तर्म नहीं पुछेगा बलकि वहाँ तक के Summation तर्म का क्या वैल्यू होगा टर्म के summation का क्या value होगा या हमें इस इन टर्म निकालना सिखाता है चलिए ध्यान दीजेगा बताता हूँ हाँ रहे ध्यान दीजेगा बात करें आज की क्लास में आपको इन टर्म का summation find out करना रहेगा एक एपी दिया हुआ रहेगा पहले की क्लास में हमने जो बताया था तो आपको क्या था आपका सेवेंटिंग तर्म या तर्म पुस्ता था कि वह एटिंग तर्म पे कौन साथ नंबर आएगा कौन साथ तर्म आएगा लेकिन इस क्लास में मैं आपको उसका summation बताने वाला Suppose that AP का सीरीज दिया हुआ है दो चार छे आठ दस ठीक है अभी पता है यहां पे दो चार छे आठ दस पहले हमें एंध टर्म फाइंड़ाट करना था इसमें ऐसे बोलता कि 17 हमां टर्म 15 टर्म निकाल करके दिखाए वह हमें बस नंबर आफ टर्म निकालना बता रहा था कि सुलहमा ऐसे लगतार बढ़े है या फिर अगर घटने हो रहता तो घटते तो 16 टर्म पे कौन सा नंबर आता लेकिन यहां पे आपका समेशन में यह सिखाएगा कि अगर हम सम करते जाएगे तो वह समेशन तक वह टर्म में कौन सा नंबर आएगा जैसे एक जामपल देख का बोलता बताने के लिए दो टर्म का तो यार बगल में है ना ऐसे एस टू समेशन आप दो टर्म का तो हम ऐसे रिख देते तो टू प्लास फोर बरावर छे आ जाएगा ठीक है अगर बात करते एस थरी निकालने के लिए तो दो जोड चार जोड छे यहां पे अंसर हो जात कि लिए अगर उसी तरह से बोलता एस फोर बता दीजिए लगता यार चार ही है ना जोड़ने में क्या जाता है ऐसे भी आर्षबर कहीं थे उन्होंने उतना बड़ा काम कर दिया कि हम जोड नहीं सकते हैं तो यहां पर ऐसे बहात जोड सकते थे हो गया लेकिन ऐसे समेशन का कुछ टर्म ही देता और बोल देता कि निकाल के दिखा दो पचासमा समेशन टर्म क्या हो जाएगा मतलब पचास तक पहुंचेंगे तो आहां तक टर्म समेशन वैल्यू क्या आजाएगा अभी एक बात देखिए दो था तो इजली कर दियें तेन था तब भी जोड़ दियें हम लोग आलसी नहीं है यार हम लोग तो पुरा इनरजेटिक परसन है चार बोला तब भी निकाल के दिखा दें हो सकता है कुछ-कुछ लोग तो ऐसे लिए होते हैं जो साथ तक बोलता पचास कौन उतना जोड़ेगा पहले पूरा सीरीज लिखो फिर पूरा सम करें बहुत ही दिफिकल्ट है अगर पचासमा नहीं यार 151, 181, 191 ऐसे टर्म देता समेशन हैलो निकालने के रिए तो वहां पे एपी का समेशन टर्म हैलो क्या होगा उसके लिए हमें समेशन आप इंट तर्म निकालना पड़ेगा समेशन आप इंट तर्म निकालना पड़ेगा जैसे यहां पे देखी एपी का सीरीज दिया हुआ रहेगा जिसमें हमें यह बोलेगा कि वहां तक के समेशन बैलू वहां तक का समेशन टर्म का क्या बैलू आएगा वह आप निकाल करके बत हो सकता और कौन सा तर्म देगा या हमें नहीं पता हो सकता इस एटी बोल दे तो क्या अशी तक एसे लिख लिकर जोड़ेंगे नहीं ना तो वहां पर हम पर्मूला का यूज करके निकाल सकते कैसे द्यान दीजिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में आगे चलते हैं ध्यान दी ठीक है देखे बचे बात बता रहें तीन फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं अब यह नहीं कि हर फॉर्मूला को अप्लाइं कर दीजिएगा समझ मैं अगर मान के चलते हैं पहला फॉर्मूला हम यहां पे लिखते हैं अगर आपको नंबर ओफ टर्म दिया हुआ रहेगा कि चलो बेटा निकालो 20 मा टर्म का समेशन क्या आएगा एकिसमा टर्म का समेशन क्या आएगा बाइसमा टर्म का समेशन क्या आएगा यहाँ पे समेशन और एंथ टर्म का जो एंथ टर्म है वहाँ तक का वैलू निकालने के लिए एक दम चिला चिला करके बोलेगा कि वहाँ तक का समेशन निकाल दो लेकिन उसका value नहीं given रहेगा जैसे मान के चले कि कभी तो भी बोल रहा है कि अची कि उसका 21 टर्म का summation 151 आ रहा है तो वहां तक हम वाग पर उगला दूसरा हो जाएगा लेकिन अगर आपको सीरिज में summation का value दिया रहा है एक है, तीन है, पांच है, साथ है तो वहां पर आपको बोल देगा 17 टर्म तक का summation बताओ तो यहां पर टर्म तो given रहेगा लेकिन उस summation का क्या value रहेगा वह given नहीं रहेगा last term हमें पता नहीं है कि last term उस सीरिज का क्या होगा बस वहां तक एक सीरिज दिया हुआ है जैसे एक जांपल में देखेगा यहां पर मान के चले एक, तीन, पांच, साथ, नौ ऐसे करके अगर दिया हुआ है suppose that समझेगा बात को पुरा यहां एक AP दिया हुआ है एक, तीन, पांच, साथ, नौ ठीक है अभी यहां पर इसमें बोल सकता था कि बताओ 15 तर्म तक का समेशन क्या होगा अभी एक बात जानियेगा बचे ध्यान समझे यहां पर 15 तर्म तक का समेशन बोल रहा है निकालने के लिए लेकिन क्या इस सीरीज में हमें यह बताया है कि इस सीरीज का last term क्या है, नहीं बोला, कोई specified नहीं क्या है, कि सीरीज का लगतार बढ़ते बढ़ते आखरी number कहां तक है, यह नहीं बोला, सिर्फ यह बोल रहा है कि 15 मा तक का जा, 15 मा कहां में क्याँ सा समेशन आएगा, क्या समेशन में दो आगा, वह बता दो, टिक है, तब हम आपको इस formula के द्वारा में बना सकते हैं जिसमें है आपका formula हो गया अब देखिए क्या है यहाँ पर एस 15th पोल राथा निकालने के लिए 15 हमार टर्म पोल राथा निकालने के लिए सबसे पहले लिख लेते हैं A बराबर A बराबर हमारा क्या हो जाएगा बना निकालने के लिए इस 15 हमार टर्म ना कि क्या होगा इस 15 बोल राथा निकालने के लिए कि एस 15 हमार टर्म बताईए कि क्या होगा ठीक है चलिए formula का यूज़े देखिए तो यहाँ पे इस 15 बराबर इन वाईटू इन का भैलू क्या था 15 ना तो 15 बटा 2 और यहाँ पे बढ़ाला ब्रेकेट 2 एक तो 2 में एक से गुना करेंगे तो क्या अंसर आजाएगा हमारा 2 आएगा ना और यहाँ पे प्लस n-1 तो 15 में से एक गयात कितना हो जाएगा 14 और d का भैलू है कितना 2 ब्रेकेट को बंद कर दीजिए अब यहाँ पे एस 15 बराबर 15 बटा 2 और इंटू यहाँ सॉल्व कर लिए 14 दूना ठाईस और 2 कितना हो जाएगा 30 तो यहाँ पे 2 से 30 काटेंगे कितना जाएगा यहाँ पे 2 से 15 टाइम में 25 बार में 30 कर जाएगा अब हमारा इस 15 का भैलू हमारा आ गया 15 इंटू पंदरा बराबर 225 225 तो आ गया आप लिख भी दियें लेकिन कैसे होगा हम कैसे मालने की सही है अब भी एक बात लिखी आप चेक भी कर सकते हैं छोटा टर्म हम लिए हैं मचे 15 हमारा तक ही तो एक काम कीजिए अगर आपको चेक कर रहा है तो ऐसे हम बढ़ाते में पहले लिख लेंगे सीरीच को एक फिर था 3 फिर 5 फिर 7 फिर 9 फिर 11 ऐसी बढ़ेगा ना फिर 13 फिर 15 फिर जाएगा 17 फिर जाएगा 19 फिर जाएगा 21 देख लिख लिख 15 तक हो गया क्या एक दो तीन 4 5 6 7 8 9 10 11 अच्छा फिर हो जाएगा तेस फिर पचीश और फिर 27 और फिर 29 देख तो हो गया 15 अच्छा एक तीन दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस गारा बारा तेरा चौदा पंदरा उनतीस तक में 15 हो गया अब इन सब को सम करके देख लिजे कालिकुलेटर से सम कर लेते हैं इस सब को सम कर लेते हैं सबस्यादे है एक तीन प्लस पांच प्लस साथ प्लस नो प्रस इक तेर साथ प्लस यारा प्लस फंदरा प्लस शत्र है प्लस 19, प्लस 21, प्लस 23, प्लस 25, प्लस 27 हमारा अंसरी सब को जोड़ के देख रहे हैं तो हमारा 225 आ जा रहा है मतलब हमने 15 टर्म तक का सिरीज लिख लिया और सब कुछ सम करके देखें तो हमारा 225 आ रहा है मतलब हमारा बनाया हुआ क्या है? सही है लेकिन अगर अभी पता कितना लंबा चौड़ा लेग दिक दम प्रोसेस हो जारा दिमाग पहले पूरा सीरीज लिखो और फिर पूरे टर्म को एक्स्प्लेंड करो कितना ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है एक चीज और बता रहे हैं तो इस प्रोसेस को लेंदी यार इसको छ सब्सक्राइब जाते चलिए ध्यान दिजेगा ठीक है हाँ डॉक्टर बियन गुपता सरके बुक से आपको मैं एक कोशन बना करके दिखा दे रहा हूं प्रैक्टिकल कोशन नमबर वन का वान चलिए ध्यान दिजिए यहां पे एक सीरीज दिया हुआ है यहां पे क्या दिय बोल रहा है कि 31st टर्म तक कर समेशन बता दिजिए अब हम यहां पे रिखेंगे पहले ए बराबर ए बराबर क्या हो जाएगा हमारा दो दी बराबर पांच माइनस दो बराबर क्या हो जाएगा तीन और हमको निकालना है एस 31 ना एस 31 का वैल्यू क्या होगा ठीक है अब दे ब्रैक्टि लगा देंगे 2a ब्लास n-1 और इन्टू दी के लिए अभी देखेगा बात करें तो हमें एस 31 की बारे बात करें एस 31 यहां पे n बाइ 2 तो 31 बाइ 2 और बड़ाला ब्रैक्टि लगा देंगे 2a ना तो एका बैल्यू था दो एका बैल्यू कितना है 2 तो 2 गुना 2 कितना हो जाएगा 4 प्लस 1 माइनस 1 तो यहाँ पे 1 का value 31 है तो 31 में से 1 गयात कितना हो जाएगा 30 और D का value हमारा है 3 D का value हमारा क्या है 3 अब इसको solve कर लेते हैं तो 31 बरावर क्या हुआ 30 तिया 90 और 4 94 हो जाएगा तो यहाँ पे 31 by 2 और into 94 94 हो जाएगा ने ब्रेकेट को solve करेंगे 30 तिया 94 चार चौरान में काट देंगे 248 247 कितना बार में कट गया 47 बार में अब आप multiple कर लेजे 31 बरावर 31 और गुना 47 गुना क्या ची 47 यार साइड वे multiple कर लेते हैं साथ एकम साथ 4, 47 21 के एक हाट में रहाद 2, 4 की बारा और 24 21 के हांद 2, 4 की बारा तेरा 14 अंसर आद रहेगा 45, 4, 1, 4, 5, 7 देखी तो देरा है मुक में अंसर 1, 4, 5, 7 1400 संतामन हमारा बनाया हुआ सही है यहां तक no doubt कुलीर है, concept किलीर है क्या बोल रहे है, नहीं किलीर है अज़न कि एक कॉस्ण और बता दे चली ध्यान दी जीगा एक कूस्ण और बता दे ते चली ध्यान दी जी एक बात बता रहे हैं सब्सक्राइब कर जाएगा समयां कॉम्भर्स स्टुडेंट के लिए मैथ का क्या वड़िन होता है हमें पता आई समयां तो आप एक टॉपिक ना एक दम माइंड में जाएगा आप में कंपेर करके देख लिए मैथ वाले स्टुडेंट साथ का पीछे नहीं रहे गया समयां और इडवांस आप बनाना जो और अच्छे से आप एक्स्प्रेंट कर सकते हो समयां खोड़ा वेट करें जी देखी दर बात करते हैं क्या होता है हमारा भारती सभीता संस्कृति में गेश्ट लोग जब भी आते हैं तो पैसा दे करके जाएगे ले लोगा पांच बढ़के काची करेगा तुम पैसा लाओ देदो हमको यह हाल हो जाता है अब एक बच्चा बहुत ही सार्फ माइंड का था पता उसका दिमाग जब बहुत जादो चबता था मम्मी बहुत चलाक है लगतार मेरा पैसा चीन रही है सारा जोड़की रखा जैसे ही बढ़ा कैसे थ्यान से दिखेगा बात करें यहां पी इक बच्चे कर दें घेस्ट आये पहला गेस्ट आये बोले बेटा लेडो पांच रुपया जैसे दूसरा पनों मतलब उन लोर्श से कम है क्या कम हम क्यूं दे आहुँक्ति नौर्पया दे चले गए वह वह कितना देके चले ग लो 2 रुपिया करके हम बाकियों से कम नहीं है थोड़ा जादा नहीं देंए बच्चा क्र र्राथा लगतार की मतलब 21 नंबर तक जो गेस्ट आएं तो 21 गेस्ट नंबर तक जो गेस्ट आएं वह गेश्ट कितना रुपीज देश सके मतलब कितना रुपया तब हो गया हो उनके पास में आप फाइल करके बताईए यहां पिर साब साब बोल गया चिल्ला चिल्ला की कोशन है बोल रहा है कि आप पांच साथ नौ ऐसे करके लगतार ही क्रीज कर रहे कर रहे हैं अभी देखेग निकलेगा ने टू माइनस इवान बराबर दो ठीक है अभी देखी एक बात बता रहें ए बराबर 5 डी बराबर आपका दो आगया और हमको बोला इसे इन बेटा 21 निकाल लो इसे न कितना निकाल लो 21 निकाल लो ठीक है अभी देखीगा तो इस इन बराबर फॉर्मूला का इन बाइट टू इन टू टू ए प्लास इन माइनस वान इन टू दी यहाँ फॉर्मूला हो गया हो गया ना अभी देखें तो इस ट्वेंटी वन बराबर इन बाइट टू का वैल्लू हम निकाल देंगे तो 21 वैटा दो लिख देते हैं 2A तो 2 गुना 5 कितना हो जाएगा 10 A का वैलू 5 था ना और 2 से गुना करना है तो 10 और प्लास इन माइनस 1 तो इन का वैलू 21 तो 21 में से 1 गया कितना 20 हो गया खिक है अभी D बराबर D बराबर क्या हो जाएगा common difference हमारा क्या है दो हो गया अभी देखेगा तो 21 बराबर 21 बाई 2 ब्रैकेट को solve कर लीजे जरा देखेगा 20 दूना 40 सदस कितना हो गया 50 हो जाएगा ना अभी solve कर लेंगे इस 21 का value हमारा तो यहां पे 2 से 25 बार में कट गया तो 21 इन्टू 25 जो आएगा हमारा result हो जागा है यहां करके देख लेते हैं 20 बाई 10 की 0 हाथ में रहा एक 2 एकंग 2 दो एकंग 5 पांग 2 दूना 10 और यहां पे हो जाएगा दो एकंग 2 दूना चार 5 दो 5 पांग सो 25 आज़ा हमारा answer क्या जाएगा 5 25 यह आपका complete हो गया ठीक है अभी सुनिएगा एक बाद बता रहें बचे जातें आपको दो फ़र्मू वरिम लांता हो जा है वो ने क्लास में बताओंगे आज आपका Ćभ कि जो पुरा आपको बनाना है वह आपको những कूस्टन से लो डैन अब टृतас सब्सक्राइब Zurich समझ में आ रहा है न मैथ क्लियर इस कारण से बोल रहा है आप क्या नहीं चाहते हैं कि मेरा confidence बढ़ें आप नहीं चाहते हैं कि मतलब लोग satisfied भी हो अब चाहते हैं कि मेरा confidence टूट जाया नहीं ना इसलिए बना करके सेंड कर यार आप यह जरूहीं कि सही अंसर ही आएगा ट्राय आप किये हो आप बनाए हो आप चैट पॉक्स में properly टास्क सेंड कर दिजिए डर लग रहा है कहीं पे explanation नहीं पना चाल रहा है अगर थोड़ा problem एक कारण से फासर हो आप पूछ लिज यार बता देंगे टेंसर नहीं लेजिए एक रिक्वेस्ट और यार अभी तक आपने बहुत लोग पता maximum फ्रेंड को पता एप्स को सेर कर दीजिए जो फ्रेंड पढ़ रहे हैं डाउट हो रहा है पक्का मेरा एप्स पता उनका बहुत जादा सपोर्ट करेगा ऐसे बहुत कोस्ट में टेंडरिंग कोस्ट जॉब कोस्टिंग में पचारी समझ में नहीं आता है तो यहां सारा प्रोग्लम के कारण से पता और गारंटेट कर रहे हैं एक्स्प्लाइमेशन जिस तरीके से आप बताऊंगा वह आपके लिए बहुत ही जादा बेनिफिसियल होगा समझ म में आएगा लोजिक के साथ बताएंगे और अच्छे से एक्स्प्लेइन करके हर्वडा करके नहीं ठीक है मैक्सिमम फ्रेंट को बोलिए यार टेंसन हो रहा है आप इंस्टॉल कर लो सरका ज्वाइन कर लो बेस्ट रहेगा गारंटेट भी लेगा मिलते हैं एक लास में बा